हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एडुटेरिया के current affairs का प्रैक्टिस सेट 18 इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, खाना बनाने के लिए स्वच्छ वातावरण प्रदान करने एवं कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कमी लाने के उद्देश्य से किस संस्था द्वारा सोलर डीसी कुकिंग सिस्टम विकसित किया गया है? तो यह किया गया केंद्रीय यांत्रिक अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान एवं सीएसआईआर के द्वारा। अब अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में क्वाड देशों की पहली व्यक्तिगत बैठक का आयोजन किस देश में किया गया? तो यह किया गया अमेरिका में। नेक्स्ट प्रश्न है, सितंबर 2021 में किस राज्य की जुड़ीमा वाइन राइस जीआई टैग हासिल करने वाली पूर्वोत्तर में पहली पारंपरिक शराब बन गई है? तो इसका उत्तर है असम। अब नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2021 के लिए विश्व पर्यटन दिवस की थीम क्या है? तो इसका उत्तर है समावेशी विकास के लिए पर्यटन। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा मिड डे मील योजना का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो पीएम पोषण योजना। अब अगला प्रश्न है, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेतृत्व में फुमिको किशिदा किस देश के नए प्रधानमंत्री बनेंगे? तो यह बनेंगे जापान के नए प्रधानमंत्री। नेक्स्ट प्रश्न है, नीमाबेन आचार्य को निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानसभा की पहली महिला स्पीकर नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर है गुजरात की यह पहली महिला स्पीकर है विधानसभा की। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे 24 सितंबर 2021 को global India lifetime achievement award 2021 से सम्मानित किया गया? तो दिनेश सहारा को।
नेक्स्ट प्रश्न है, मुंबई की आरोही पंडित किस महासागर के ऊपर उड़ान भरने वाली दुनिया की पहली महिला पायलट बन गई है? तो इसका उत्तर है अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट प्रश्न है, बारह बार विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले मुक्केबाज मैनी पैकियो ने संन्यास की घोषणा की, वे किस देश के खिलाड़ी हैं? तो वे हैं फिलीपींस की खिलाड़ी। अब नेक्स्ट प्रश्न है, 29 सितंबर 2021 को अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया सी के रंगनाथन को। अब नेक्स्ट प्रश्न है, समलैंगिक जोड़ों को शादी करने की अनुमति देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो उसका नाम है स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट प्रश्न है, पुणे के inter university centre for astronomy के डॉक्टर कनक शाह को किस क्षेत्र के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो यह भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में दिया गया। अब नेक्स्ट प्रश्न है, रशियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 रेस जीतकर सौवीं फार्मूला रेस जीतने वाले दुनिया के पहले ड्राइवर कौन बने? तो उनका नाम है लुइस हैमिल्टन। अब अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में किस राज्य की सोजन सॉरी सोजत मेहंदी को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया राजस्थान के सोजन मेहंदी को। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका उत्तर है सी, अर्थात दोनों कथन सही हैं। अर्थात अविक सरकार को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। दूसरा कथन है, एयर मार्शल संदीप सिंह को वायुसेना का नया उप प्रमुख नियुक्त किया गया है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय अर्थशास्त्री को आईएमएफ के उच्च स्तरीय सलाहकार समूह के सदस्य के रूप में नामित किया गया? तो उनका नाम है मोटेक मॉन्टेक अहलूवालिया। अब नेक्स्ट प्रश्न है, स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 की 100 शहरों की सूची में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इंदौर एवं सूरत को स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस ओलंपिक पदक विजेता को दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति नियुक्त किया गया? तो उनका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी। अब नेक्स्ट प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय तैराक कौन बने? तो साजन प्रकाश। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में दस सौ अंठानवे कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े हीरे की खोज की गई? तो यह खोज किया गया बोत्सवाना में। नेक्स्ट प्रश्न है, नेशनल जियोग्राफिकल सोसाइटी ने किसे दुनिया के पांचवें महासागर के रूप में मान्यता प्रदान की है? तो दक्षिण महासागर को। अब अगला प्रश्न है, महमूद जमाल को किस देश के सुप्रीम कोर्ट में पहले अश्वेत व्यक्ति एवं भारतवंशी जज के रूप में नामित किया गया? तो कनाडा में। अब अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो किस ऐप को लॉन्च किया गया? एम योगा नामक ऐप को। अब अगला प्रश्न है, डेब्यू टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो यह है शेफाली वर्मा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक कार खरीदने पर डेढ़ लाख रुपए या फिर प्रति किलोवाट दस हजार तक की सब्सिडी देने की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है गुजरात सरकार ने। नेक्स्ट प्रश्न है, जैव ईंटों से बनी हुई भारत की पहली इमारत का उद्घाटन हाल ही में कहाँ किया गया? तो इसका उत्तर है आईआईटी हैदराबाद में। नेक्स्ट प्रश्न है, रेबीज मुक्त होने वाला हाल ही में भारत का पहला राज्य कौन बना? तो गोवा। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक इट्स ए वंडरफुल लाइफ के लेखक है कौन? तो इसके लेखक है रस्किन बॉन्ड। अब नेक्स्ट प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक के लिए मोहित चौहान द्वारा गाए गए किस गीत को भारतीय दल के लिए आधिकारिक ओलंपिक थीम गीत के रूप में लॉन्च किया गया है? तो उसका नाम है लक्ष्य तेरा सामने है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, सेन झाऊ ट्वेल्व क्या है? तो यह क्या है? तो यह है चीन का मानवयुक्त अंतरिक्ष यान। अब नेक्स्ट प्रश्न है, आईएमडी द्वारा जारी विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका कथन है, दोनों कथन सही है, अर्थात इस सूचकांक में स्विट्जरलैंड को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ और भारत को तैतीस, सॉरी, फोर्टी थ्री अर्थात तैतीस, तैतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस भारतीय महिला तीरंदाज ने तीरंदाजी विश्व कप 2021 के तीसरे चरण में तीन गोल्ड मेडल जीतकर दुनिया की नंबर वन तीरंदाज बन गई है? तो कौन है? तो दीपिका कुमारी। अब अगला प्रश्न है, किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नशा मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की गई? तो यह किया गया सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य की सभी भर्तियों के लिए साक्षात्कार की प्रक्रिया को समाप्त करने का निर्णय लिया? तो इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, किस व्यक्ति को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो सुरेश एन पटेल को। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन भारतीय वायुसेना में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला फाइटर पायलट बनी है? तो यह है माविया सूदन। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2021 के पुलित्जर पुरस्कारों में किस भारतीय मूल की महिला पत्रकार को पुरस्कार प्रदान किया गया? तो यह पुरस्कार मेघा राजगोपालन को प्रदान किया गया है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा fast and secured transmission of electronics records प्रणाली की शुरुआत की गई है? तो यह प्रणाली सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा शुरुआत की गई है। अब अगला प्रश्न है, संयुक्त अरब अमीरात का गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन बने हैं? तो यह है संजय दत्त। नेक्स्ट प्रश्न है, अबी अहमद अली किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पुनः नियुक्त हुए हैं? तो वह है इथोपिया, अर्थात अबी अहमद अली इथोपिया के प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किस पड़ोसी देश के शहर अड्डू में भारत का पहला वाणिज्य दूतावास खोला गया? तो यह खोला गया मालदीव में।
अब अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध व्यक्ति सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हो गया, वे क्या थे? तो वे थे पर्यावरण विद विद अर्थात विद्वान। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने प्रतिवर्ष मोहनदास अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो यह घोषणा उड़ीसा सरकार ने की है। अब अगला प्रश्न है, किन दो राज्यों के मध्य वाटर फॉर वाटर फार्मूला समझौता किया गया? तो यह समझौता कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच किया गया है। अब अगला प्रश्न है, सामिया सुलुहू हसन किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी? तो यह बनी है तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति। अब नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2021 का थीम है, क्या थीम है? तो यह का थीम है सतत विकास लक्ष्य टू। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो यह बने हैं जयदीप भटनागर। अब अगला प्रश्न है, भारत के पहले हिमालयन फ़िल्म महोत्सव का आयोजन 24 से 28 सितंबर के मध्य कहाँ किया गया? तो यह किया गया लेह में। अब अगला प्रश्न है, आईसीसी टी ट्वेंटी पुरुष वर्ल्ड कप 2021 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा यूएई एंड ओमान में। तो यह था प्रैक्टिस सेट 18 का आखिरी प्रश्न और साथ ही इस पुस्तक के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियो को हमेशा पाने के लिए इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।